रूस ने ग्लाइड बम से हमला किया है। अवदीवका में ग्लाइड बम से हमले की खबर है वॉर जोन से। ये इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है। पहली बार घातक बम का इस्तेमाल हुआ है। 1500 किलो वजनी बम से यूक्रेन पर यह बड़ा हमला।
यूक्रेन का अवदीवका इलाका पहली बार ऐसे धमाकों से गूंज उठा। रूसी सेना ने यहां ग्लाइड बम से हमला किया। ग्लाइड बम जिसे अब तक युद्ध में इस्तेमाल नहीं किया गया था, ऐसा बम जो भीषण तबाही मचा सकता है। आखिरकार रूस के कमान से ये 1500 किलो वजनी तीर निकल ही गया। यूक्रेन के डिफेंस एक्सपर्ट्स के मुताबिक UPAB बम का इस्तेमाल किया गया। ये बम सैटेलाइट नेविगेशन से लैस है, जिसकी वजह से ये मूविंग टारगेट को भी निशाना बना सकता है। 1500 किलो वजनी ये बम 50 किलोमीटर की रेंज तक हमला कर सकता है। इस बम को पहली बार 2019 में दुनिया के सामने पेश किया गया था। स्टेट ट्रायल में पास हो चुके ग्लाइड बम में विंग्स लगे होते हैं जो कमांड के आधार पर आगे बढ़ते हैं। इस बम को सुखोई 24M, Sukhoi 34, 35 और मिग 35 में तैनात किया जा सकता है। 2019 में लोगों के सामने ग्लाइड बम की पहली झलक दिखी थी और अब इसका इस्तेमाल सीधे युद्ध के मैदान में करने का मतलब है कि रूस किसी भी हाल में ये जंग जीतना चाहता है।